चिंत पुन्नी में माता रानी के दर्शन करके वापिस लुध्याना जा रहे श्रद्धानों को उस वक्त परिशानी का सामना करना पड़ा जब नया बस्टाइन चिंत पुन्नी के पास बंदर नियास के होटेल की बिर्डिंग के साथ सड़क के किनारे नाली पर लोही की ग्रिल ना होने के कारण बस को पास देते हुए श्रद्धालों की दो गाड़ियां नाली के अंदर किर गई और वही पर फस गई जिसमें एक गाड़ी तो जल्दी ही निकल गए जबकि दूसरी गाड़ी को निकानने के लिए एक घंटे के लगभग का समय लग गया जिसके कारण गाड़ी में सवार लुध्याना की महिलाओं ने काफी नाराज की प्रकट की बताते चले कि ये दोनों गाड़ी सवार सुभा की समय मा के दरबार में हाजरी भरने पहुँच वही श्रद्धालों ने प्रिश्वासन से मांग की है कि इस नाली के उपर ग्रिल लगाई जाए वही मौके पर देखकर पता चलता है कि नाली की उपर ग्रिल लगाई हुई थी जो की तूट गई है वही मंदिर अधिकारी बलवन सिंग ने बताया कि जहां ये गाड़ियां गिरी है वहाँ पर जल्द ही लोही की ग्रिल लगवाई च्वाई की लाइफटेम्स टीवी के लिए चिंत पुन्मी से अमन शर्मा की विपोट पर भारी बचत का लाब तो अभी कॉल कीजिए टोल फ्री नंबर एक आच शुन्य शुन्य एक आच शुन्य आच शुन्य साथ दो पर चिंत पुन्नी में माता रानी के दर्शन करके वापिस लुध्याना जा रहे श्रद्धानों को उस वक्त परिशानी का सामना करना पड़ा जब नया बस्टैन शिंत पुन्नी के पास बंदर नियास के होटेल की विर्डिंग के साथ सड़क के किनारे नाली पर लोही की ग्रिलना होने के कारण बस को पास देते हुए श्रद्धानों की दो गाडियां नाली के अंदर किर गई और वही पर फस गई जिसमें एक गाडी तो जल्दी ही निकल गई जबकि दूसरी गाडी को निकानने के लिए एक घंटे के लगभग का समय लग गया जिसके कारण गाडी में सवार लुध्याना की महिलाओं ने काफी नाराज की प्रकट की बताते चले कि ये दोनों गाडी सवार सुभा की समय मा के दरबार में हाजरी भरने पहुंच वे थी वही श्रद्धालों ने प्रिश्रासन से मांग की है कि इस नाली के उपर ग्रिल लगाई जाए वही मौके पर देखकर पता चलता है कि नाली के उपर ग्रिल लगाई हुई थी जो की तूट गई है वही मंदिर अधिकारी बलवन सिंग ने बताया कि जहां ये गाडियां गिरी है वहाँ पर जल्द ही लोही की ग्रिल लगवाई जाए कि लाइफ टेम्स टीवी के लिए चिंत पुन्मी से अमन शर्मा की विपोट पर उच्टम ओफर्स आपकी पुरानी कार का सबसे बेहितरी नाम कीमते बढ़ने से पहले खरीत पर भारी बचत का लाब तो अभी कॉल कीजिए टोल फ्री नंबर एक आच शुन्य शुन्य एक आच शुन्य आच शुन्य साथ दो पर